हे अन्नपूर्णा माँ, हे अन्नपूर्णा माँ, बारंबार प्रणाम मैया, बारंबार प्रणाम। जो नहीं ध्यावे तुम्हें अंबिके, कहाँ उसे विश्राम। अन्नपूर्णा देवी नाम तिहारो, लेत होत सब काम। हे अन्नपूर्णा माँ, जय अन्नपूर्णा माँ। बहू आरती हो गई है, चल अब अपने अपने कामों में लगते हैं। ठीक है माँ।
निर्मला अपने माला जपने के काम में लग गई और रश्मि अपने परिवार के लिए खाना बनाने को रसोई में आ गई।
बच्चे स्कूल से आने ही वाले होंगे, एक काम करती हूँ, थोड़ी सी जो लौकी बची है उसी से अपनी बेटियों के लिए लौकी के कोफ्ते बना देती हूँ, खुश हो जाएंगी।
रश्मि लौकी से कोफ्ते बनाने के लिए बैठी, लेकिन
अरे नहीं, मैंने जितना सोचा था ये तो उससे भी कम है। अब तो लगता है कि सादी लौकी की सब्जी ही बनानी होगी। जय अन्नपूर्णा माँ, माँ मेरे खाने में बरकत और स्वाद देना।
रश्मि ने अन्नपूर्णा माँ का नाम लेते हुए खाना बनाया। उसने कोई खास चीज तो नहीं बनाई थी, सिर्फ सादी सी लौकी की सब्जी थी, लेकिन जैसे ही उसने उसमें जीरे का तड़का लगाया, उसकी सब्जी की खुशबू सारे मोहल्ले में फैल गई।
वाह, क्या खुशबू आई है। हम्म, माँ क्या बनाया है, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। अच्छी खुशबू? मैंने तो लौकी की सब्जी बनाई है। वाह माँ, जल्दी से रोटी भी बना दो, अब रुका नहीं जा रहा है।
रश्मि अपनी बेटी की बात सुनकर मुस्कुराने लगी। वैसे वो गरीब थी, लेकिन रश्मि के हाथों में इतना ज्यादा स्वाद था कि उसकी सादी सी सब्जी के आगे लोगों की महंगी सब्जियां फीकी पड़ जाती थीं। गली मोहल्ले की औरतें उससे रेसिपी वगैरह पूछकर जाया करती, लेकिन किसी का भी खाना रश्मि के जितना स्वादिष्ट नहीं बनता था।
अरे अरे रश्मि जी रुकिए। जी हाँ, उस दिन जो मैंने आपसे आलू बैंगन की सब्जी पूछी थी ना, मैंने उसे आपकी रेसिपी से ही बनाया। सच में सभी को वो बहुत अच्छी लगी, लेकिन हाँ, आपके यहाँ मैंने जो खाई थी वो उससे कम अच्छी थी। जी हाँ, सभी यही कहते हैं। बस सब अन्नपूर्णा माता की ही कृपा है जो उन्होंने मेरे अन्न में इतना स्वाद दिया हुआ है।
रश्मि कभी भी अपनी तारीफ अकेले नहीं होने देती थी। वो हमेशा अन्नपूर्णा माँ का शुक्रिया अदा करती रहती। ऐसे ही सिलसिला चल रहा था और अब गरीब रश्मि के ऊपर एक परेशानी आ गई थी।
अरे Radha, आज स्कूल की जल्दी छुट्टी हो गई है क्या? नहीं। तो तुम दोनों इतनी जल्दी कैसे आ गई?
मैम ने हमें भगा दिया माँ, वो बोल रही थी कि पहले फीस लेकर आओ तभी अब वो हमें स्कूल आने देंगी।
अच्छा, मेरे पास तो अब फूटी कौड़ी भी नहीं है। ये भी शहर में नया काम ढूंढ रहे हैं तो मैं इनसे भी पैसों को नहीं बोल सकती हूँ। हे अन्नपूर्णा माँ, मेरी मदद कर, मैं अपनी बच्चियों को पढ़ाना चाहती हूँ।
रश्मि अपनी बेटियों की बात सुनकर परेशान हो गई। इसे सारी रात इसी फिक्र में नींद तक नहीं आई।
हे माँ, मेरी तो रात की नींद भी उड़ गई है। आप ही मेरा सहारा है, मेरी मदद कीजिए।
सारी रात उसकी ऐसे ही बेचैनी में कट गई। अगली सुबह को जब उसकी आंख खुली तो उसे अपनी रसोई में चूल्हे के पास पैसों की गड्डी दिखाई दी।
अरे ये ये पैसे कहाँ से आए? लगता है कि स्वयं अन्नपूर्णा माता ने मेरी मदद की है। शुक्रिया माँ।
रश्मि ने उन पैसों को उठा लिया। उसने इस जादू के बारे में किसी को नहीं बताया और उसने अपनी बेटियों की स्कूल की फीस भर दी। ऐसे ही सिलसिला जारी था। जब भी रश्मि को किसी चीज की जरूरत होती तो किसी न किसी तरह से उसका काम बन ही जाता था। और अब ऐसे ही चलते चलते एक दिन एक अनहोनी हुई। रश्मि खाना ही बना रही थी कि अचानक ही उसे बहुत जोर जोर से खांसी आने लगी।
अरे क्या हुआ बहू, सूखा फंदा लग गया है क्या? ये ले पानी पी।
निर्मला ने रश्मि को पानी पीने को दिया। पानी पीते ही रश्मि को उल्टी आने लगी और अचानक से उसे हार्ट अटैक आ गया। जो रश्मि कल तक अपने घर में सभी का ख्याल रख रही थी, अचानक ही उसकी आंखें बंद हो गईं। अपनी मां की मौत हो जाने पर पांचों बेटियां बहुत ज्यादा रोईं।
बहू तू क्यों चली गई बहू, तुझसे ही तो हमारे घर में रौनक थी।
माँ वापस आ जाओ ना माँ।
रश्मि के अचानक मौत का सभी को बहुत ज्यादा गम था। रश्मि का पति भी अपनी पत्नी की खबर सुनकर शहर से लौट आया और रश्मि का अंतिम संस्कार कर दिया। कुछ दिनों तक तो पांचों बेटियों का बाप उनके साथ ही रहा, लेकिन फिर वो काम के सिलसिले में दोबारा शहर ही चला गया। शहर जाने के बाद बाप ने अपनी बेटियों की फिक्र छोड़ दी। वो उनके लिए वहां से एक रुपया नहीं भेजता था। वहीं बेटियों का अपनी दादी के साथ बुरा हाल था।
दीदी कल तो शांति काकी ने हमें खाना दे दिया था, लेकिन अब हम क्या खाएंगे, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है।
पता नहीं, हो सकता है रसोई में कोई सब्जी पड़ी हुई हो, लेकिन मुझे तो कुछ भी बनाना नहीं आता।
Shikha और उसकी बहनें परेशान होने लगी, लेकिन अपनी जरूरत की खातिर Shikha रसोई में आ गई। उनकी रसोई एकदम साफ पड़ी हुई थी।
कितना कुछ हो गया, लेकिन हमारी रसोई अभी भी चांदी की तरह ही चमक रही है। इसका ख्याल माँ रखती थी ना, इसीलिए।
पांचों बहनें रसोई में आईं। वो काफी भूखी थीं, लेकिन उन्होंने आते ही अपनी रसोई को साफ किया। उसके बाद Shikha ने उसमें कुछ खाने को ढूंढा तो उन्हें थोड़े से आलू पड़े हुए दिखाई दिए।
मुझे कुछ बनाना तो आता नहीं है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि इन आलूओं से आलू की कतली बना दूं।
Shikha और उसकी बहनें आलू कतली बनाने को राजी हो गईं। Kiran और Reena ने मिलकर आलूओं को छीला और काटा और Shikha जैसी उन्हें पकाने वाली थी तभी उसे Akshu ने रोक दिया।
रुक जाओ दीदी, ऐसे खाना मत बनाओ। माँ कहती थी कि खाना बनाने से पहले अन्नपूर्णा माँ का नाम ले लेना चाहिए, तभी उसमें स्वाद आता है।
ठीक है, हे अन्नपूर्णा माँ, मेरे अन्न में स्वाद और बरकत देना।
Shikha ने ऐसे बोलकर अपनी आंखें बंद की कि तभी वहां पर रखी हुई कढ़ाई में खुद ब खुद ही बहुत ही स्वादिष्ट पनीर की सब्जी आ गई। जब लड़कियों को उसकी खुशबू आई तो उन्होंने आंखें खोली और वो उसे देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो गईं।
ये सब्जी कहाँ से आ गई? लगता है अन्नपूर्णा माँ हमारी माँ के कर्मों से खुश थी, इसीलिए उन्होंने हमारी मदद की है।
पांच अनाथ बहनें खुश हो गईं और अपनी दादी के साथ खुशी खुशी उन्होंने वो खाना खाया। ऐसे ही अब से रोजाना यही होता था। वो जाकर अन्नपूर्णा माँ का नाम लेती थी और आंखें बंद करती थी कि उनके बर्तन में अच्छा अच्छा खाना आ जाता था, जिसकी वजह से वो पांचों ही आलसी हो गई। अब वो अपनी रसोई को भी साफ नहीं रखती थी और उनके मन में हर चीज की चिंता भी निकल चुकी थी। वो बस अच्छा खाना खाती थी और सोती रहती थी। एक दिन
हे अन्नपूर्णा माँ, आज हमारा शाही पनीर खाने का मन है।
आज भी Shikha ने आंखें बंद करके ध्यान लगाया, लेकिन ये क्या, आज उनका बर्तन खाली रह गया। ये देखकर पांचों बहनें परेशान हो गईं और छोटी बहन रोने भी लगी।
माँ ने तो हमारी मदद की ही नहीं, लगता है कि अब उन्होंने भी हमारा साथ छोड़ दिया है।
नहीं, ऐसा नहीं है, माँ हमारी मदद जरूर करेंगी। एक बार और कोशिश करते हैं।
पांचों बहनों ने फिर ध्यान लगाया, लेकिन अब भी कुछ नहीं हुआ। अब ये देखकर बड़ी बहनों को भी रोना आ गया।
कोई हमारा साथ नहीं देता है, लगता है कि अब माँ अन्नपूर्णा भी हमसे नाराज है। <laughs>
पांचों बहनें रोने लगीं। तभी उनके सामने अन्नपूर्णा माँ की स्मृति बनी। वो उनकी दीवार के अंदर चमकदार अवतार में दिखाई दी और अनाथ बहनों से बोली,
रो मत लड़कियों, भगवान कभी अपने भक्तों से नाराज नहीं होते हैं। वो तो भक्त ही भटक जाते हैं जो भगवान को खो देते हैं। मैंने तुम्हारी मदद की थी क्योंकि मैं तुम्हारी माँ के कर्मों से खुश थी। वो बेहद मेहनती औरत थी, लेकिन जब तुम्हें सब कुछ थाली में मिलने लगा तो तुम पांचों आलसी हो गई। जरा अपने आसपास देखो, जो रसोई कभी चांदी की तरह चमकती थी, तुमने उसे कूड़ेदान की तरह गंदा किया हुआ है, क्योंकि तुम्हें किसी चीज की परवाह नहीं है। भगवान अपने भक्तों को तभी देते हैं जब वो मेहनत करते हैं। तुमने अपने मन से मेहनत का भाव निकाल दिया तो तुम्हें मिलना बंद हो गया। अगर तुम खुद ही मेहनत करोगी तो मेरी असीम कृपा तुम्हारे ऊपर बरसेगी।
ऐसे बोलकर अन्नपूर्णा माँ गायब हो गई। अब पांचों बहनों को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने अपने मन में सच्ची श्रद्धा के साथ अन्नपूर्णा माँ से माफी मांगी। उसके बाद Shikha ने दूसरे के घरों में काम करना शुरू कर दिया। Kiran और Reena भी मेहंदी और सिलाई का काम करने लगी थी और दोनों छोटी बहनें अपनी दादी के साथ माला बनाती थीं। अब उनकी मेहनत की वजह से उनके घर में चूल्हा जलता था, जिसमें अन्नपूर्णा माँ के आशीर्वाद से बहुत स्वाद होता था और अब सभी मेहनत करके खुशी खुशी रहते थे।